Hello everyone, hello everyone, good morning everybody. So guys, आज 22 अक्टूबर को एक बहुत ही प्यारी न्यूज मॉर्निंग में सुबह मिल चुकी है। आप सभी को ये बात पता होगा कि Power Grid Corporation of India Limited PGCIL diploma trainee, जो कि इलेक्ट्रिकल के स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत ही प्यारी जॉब मानी जाती है, खास करके डिप्लोमा ट्रेनी के स्टूडेंट्स के लिए। और आपको पता है कि हर साल काफी ज्यादा पोस्ट यहाँ पे इलेक्ट्रिकल के स्टूडेंट्स के लिए निकलती है। लास्ट टाइम भी करीब करीब तीन साढ़े तीन सौ के आसपास पोस्ट निकली थी, उसके पहले ढाई सौ पोस्ट निकली थी। PGCIL के अपने खुद के अपने पर्टिकुलर डिविजन्स हैं, अलग-अलग डिविजन्स में ये ऑपरेट करता है। वेस्टर्न रीजन में जैसे रेलवे के जोन होते हैं वैसे PGCIL के भी होते हैं, और इन सभी का पेपर एक कंबाइंड पेपर होता है। आपको कोई एक जोन सिलेक्ट करना होता है जिस जोन के अंदर आप चाहते हो अपनी नौकरी करना, ताकि उसी जोन के अंदर आपकी बढ़िया तरीके से जॉब लगे। तो आज एक सुबह बड़ी प्यारी ही न्यूज मिली और PGCIL diploma trainee इस बार वैकेंसी का पूरा का पूरा क्या बोलना चाहिए अंबार लगा दिया, जिसको आप बम्पर वैकेंसीज बोलते हो। चलिए जरा देखते हैं डिप्लोमा ट्रेनिंग में इस बार कितनी वैकेंसीज मिली है। तो जरा देखते हैं यहाँ पे सबसे पहले तो अच्छा PGCIL के पहले जोन आपको बताना चाहूंगा कि कौन-कौन से जोन होते हैं। सबसे पहला जोन है PGCIL का NR1, जिसको नॉर्दर्न रीजन 1 बोलते हैं, जहां पे दिल्ली, राजस्थान, उत्तर प्रदेश का कुछ हिस्सा, हरियाणा का कुछ हिस्सा और उत्तराखंड के कुछ हिस्से में आप लोगों की जॉब लगती है। इसके बाद आता है NR2, जहां पर हिमाचल प्रदेश, पंजाब, कुछ पार्ट हरियाणा का, कुछ पार्ट जम्मू कश्मीर का, कुछ लद्दाख का और कुछ चंडीगढ़ का पार्ट यहां पे लगता है, ठीक है। फिर आता है NR3, जहां पर कुछ पार्ट उत्तराखंड का है, कुछ उत्तर प्रदेश का और कुछ पार्ट मध्य प्रदेश का है। आप समझ ही सकते हो कौन सा पार्ट होगा ये। फिर आता है ER1, eastern region 1, ये बिहार और झारखंड में पूरा का पूरा बसा हुआ है। तो जिन बच्चों को लगता है कि उनको बिहार और झारखंड में जॉब करनी है, वो वहीं से बिलोंग करते हैं, तो आप ER1 reason को फिल करिए। फिर आता है ER2, West Bengal और सिक्किम का रीजन आता है। फिर आता है NER, north eastern region, ये आता है मेनली पूरा का पूरा नॉर्थ ईस्ट का पार्ट, अरुणाचल, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा। फिर एक इनका अलग से एक प्रोजेक्ट चलता है जिसका नाम है उड़ीसा ट्रांसमिशन प्रोजेक्ट्स, जहां पर आपकी पूरी की पूरी जॉब जो है वो सिर्फ उड़ीसा के अंदर ही लगनी, अलग से PGCIL का प्रोजेक्ट है। फिर आता है SR1, southern region 1, Andhra Pradesh, Telangana and part of Karnataka. फिर आता है SR2, Kerala, Tamil Nadu, part of Karnataka and UT of Pondicherry. फिर आता है वेस्टर्न रीजन 1, WR1, ये महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, गोवा और कुछ पार्ट मध्य प्रदेश का, जो महाराष्ट्र और, और क्या बोलते हैं महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ के आसपास बाउंड्री पे लगता है। फिर आता है WR2, ये पूरा का पूरा मध्य प्रदेश को बिलोंग करता है, गुजरात मैक्सिमम पार्ट मध्य प्रदेश का है, फिर कुछ पार्ट महाराष्ट्र का है, दादरा नागर हवेली का है और दमन एंड दीव का पार्ट है। फिर एक कॉर्पोरेट सेंटर इनका हरियाणा में, जो कि मानेसर गुड़गांव के अंदर पाया जाता है, ठीक है। तो वहां पे भी आप लोगों को बहुत बार ज्वाइनिंग देखने को मिलती है। ना इसके बाद आती है कि कितनी वैकेंसीज इस बार इन्होंने दी हैं। तो जैसा कि आपने देखा, मैं बोल रहा हूं कि ये पूरा नोटिफिकेशन 800 वैकेंसी के ऊपर आया है। अब इसमें से इलेक्ट्रिकल की कितनी है, सिविल की कितनी है, वो भी मैं आपको बताना चाहूंगा। चलिए सबसे पहले देखते हैं, यहाँ पे अलग-अलग रीजन है। तो सबसे पहले एक रीजन इनका सीसी रीजन, ठीक है। अब सीसी रीजन कौन सा होता है ये आपको पता होना चाहिए। सीसी मतलब होता है कॉर्पोरेट सेंटर, है ना, यानी कि ये गुड़गांव की बात कर रहे हैं। तो कॉर्पोरेट सेंटर की जब ये बात कर रहे हैं तो यहाँ पे डीटीई मतलब डिप्लोमा ट्रेनिंग इलेक्ट्रिकल की 14 वैकेंसी है, सिविल की छह है। अपने को इन दोनों वैकेंसी से मतलब नहीं है, ये दोनों वैकेंसी बेसिकली कॉमर्स वाले स्टूडेंट्स के लिए है। अपने को डीटीई डिप्लोमा ट्रेनी इलेक्ट्रिकल और डिप्लोमा ट्रेनी सिविल। सर क्या यहाँ पे मैकेनिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स की पोस्ट है? नहीं भाई, डिप्लोमा ट्रेनिंग की जो पोस्ट होती है वो मोटा मोटा 80 से 90 परसेंट इलेक्ट्रिकल की होती है, 10 परसेंट पोस्ट सिविल के लिए होती है। तो आप देख सकते हो चौदह और छह। इसके बाद आप चलोगे ईस्टर्न रीजन वन में, अभी मैंने बताया भी था आपको क्या होता है। यहाँ पे इलेक्ट्रिकल की 26 पोस्ट है और सिविल की दो पोस्ट है। फिर आप चलोगे ईस्टर्न रीजन टू में, इलेक्ट्रिकल की 25 पोस्ट है, ठीक है। उसके बाद उड़ीसा प्रोजेक्ट्स में इलेक्ट्रिकल की 17 है और दो पोस्ट हमारी अवेलेबल है किस चीज के लिए, सिविल के लिए। इसके बाद आप देखोगे एनईआर नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में इलेक्ट्रिकल की 33 है और डीटीसी यानी कि सिविल की यहां पर हमारे पास सात पोस्ट है। इसके अलावा बात करेंगे एनआर वन में इलेक्ट्रिकल की 63 है और सिविल की यहां पर आठ पोस्ट है। इसके अलावा बात करते हैं एनआर टू में इलेक्ट्रिकल की 60 पोस्ट है और सिविल की सात है। फिर एनआर थ्री में बात करते हैं इलेक्ट्रिकल की 69 है और सिविल की छह है। फिर एसआर वन में बात करते हैं इलेक्ट्रिकल की 63 है और सिविल की यहां पर चार पोस्ट है। एसआर टू में इलेक्ट्रिकल की 59 है और सिविल की यहां पे 14 है। मोटा मोटा हर जोन के आसपास देखोगे इलेक्ट्रिकल की 60 60 पोस्ट के आसपास है ऑन एन एवरेज, ठीक है। फिर डब्ल्यू आर वन में इलेक्ट्रिकल की वापस 67 पोस्ट है और सिविल की पांच है। और डब्ल्यू आर टू में तो भाई छप्पर फाड़ के इलेक्ट्रिकल की पोस्ट है, 104 पोस्ट इलेक्ट्रिकल की है और सिविल की यहाँ पे चार पोस्ट है। ये पूरा रिक्रूटमेंट 800 पोस्ट पे निकला, जिसमें अगर आप देखोगे तो इलेक्ट्रिकल की 400 से भी ज्यादा वैकेंसीज अवेलेबल है, जो कि पहली बार ऐसा हुआ है इतनी ज्यादा वैकेंसी के साथ ये रिक्रूटमेंट आया है। आप यकीन मानिए गाइस, ऐसी अपॉर्चुनिटी को मिस मत करिएगा। अगर आप मुझसे पूछते हो कि सर सबसे बेस्ट जॉब एक इलेक्ट्रिकल के स्टूडेंट्स के लिए क्या है, तो मैं बोलूंगा आरआरबी जेई। उसके बाद सर आप किसको बोलोगे, तो मैं बोलूंगा एसएससी जेई बराबर। लेकिन उसके बाद अगर आप चाहते हो एक अच्छी जगह काम करना, एक अच्छी सैलरी पे काम करना, तो जिसको जन्नत बोलते हैं इलेक्ट्रिकल की, वो है power grid corporation of India limited PGCIL, ठीक है। चलिए, इसके अंदर आपको आगे चल के और अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं फील्ड सुपरवाइजर बनने की, ट्रेनिंग सुपरवाइजर बनने की, या फिर मैं बात करता हूं तो असिस्टेंट इंजीनियर बनने की, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज आपको आगे देखने को मिलती हैं। चलिए इसकी एलिजिबिलिटी भी देख लेते हैं कि कौन बच्चा यहाँ एलिजिबल होता है कौन नहीं। तो एलिजिबिलिटी में तो जैसे मुझे पहले से पता है कि ये वही रखने वाले हैं, कभी चेंज नहीं करने वाले और ना कभी चेंज करते हैं। इन्हें चाहिए एकदम बिल्कुल वैसे वाले स्टूडेंट जो एकदम अच्छे से डिप्लोमा जिन्होंने किया हो। इसके अलावा इनको कोई मतलब नहीं है कि आपने बीटेक किया, क्लियर, इनको कोई मतलब नहीं आपने बीटेक आपको करना भी है कि नहीं करना, इसको कोई मतलब नहीं, बस ये चाहते हैं अच्छे से डिप्लोमा किया हो। तो आप देखोगे यहां पर इन्होंने पहले ही बोल दिया तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए आपका इलेक्ट्रिकल में, या फिर इलेक्ट्रिकल पावर में, या इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स में भी चलेगा, पावर सिस्टम में भी चलेगा, पावर इंजीनियरिंग में भी चलेगा, लेकिन आपके सत्तर परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अगर आपका 69.9 भी है तो आप एलिजिबल नहीं होते हो, 70 परसेंट मार्क्स आपके पास होने ही चाहिए आपके एग्जाम के अंदर, ठीक है। उसके अलावा बात करता हूं जनरल और ओबीसी के लिए, और, और अगर आप एससी एसटी में आते हो तो पासिंग मार्क्स भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इसके अलावा ये एक बात और लिखते हैं, अगर आपने डिप्लोमा के बाद बीटेक कर रखा है मतलब हायर टेक्निकल क्वालिफिकेशन अगर आपकी बीटेक है विथ और विदाउट डिप्लोमा, मतलब आपने मान लीजिए डायरेक्ट बीटेक किया, डिप्लोमा किया ही नहीं, तो आप एलिजिबल नहीं हो। आपने डिप्लोमा के बाद बीटेक कंप्लीट कर लिया तो भी आप एलिजिबल नहीं हो। आपने अगर डिप्लोमा किया सत्तर परसेंट मार्क्स से शांति से अभी तक बैठे थे तो आप एलिजिबल हो। अब इसमें एक दूसरी वैरायटी का बच्चा और होता है, परेशान हुआ था, सर डिप्लोमा तो कर लिया लेकिन लेटरल एंट्री से बीटेक अभी चल रहा है तो एलिजिबल हूं या नहीं हूं? यस, अब आप एलिजिबल हो। क्यों एलिजिबल हो बताता हूं। इसलिए हो क्योंकि अभी आपने बीटेक कंप्लीट किया नहीं है, आप बीटेक कोई पास आउट नहीं हुए हो, आपके पास कोई क्वालिफिकेशन नहीं है, आप कर रहे हो। करना और पास होने में बहुत डिफरेंस है। पास हो जाता है इंसान तो फिर ये मना नहीं कर सकता कि मैंने बीटेक नहीं किया, लेकिन जब वो कर रहा होता है तो वो किसी भी स्टेज पर अगर छोड़ देता है तो उसका बीटेक की डिग्री का कोई लेना देना नहीं होता, उसके पास सिर्फ डिप्लोमा का सर्टिफिकेट ही रह जाता है। तो अगर कोई लेटरल एंट्री से अभी बीटेक जिसका चल रहा हो वो आराम से अपना फॉर्म फिलअप करे डिप्लोमा के बेस पे, और जब आपका सिलेक्शन वगैरह हो जाता है तो आप उसको बीटेक को लीव कर सकते हो। आपकी चॉइस है, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो बीटेक को वहीं लीव करो और शांति से वहां पे ज्वाइन करो, ठीक है। चलिए इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो यहां पर कुछ और भी चीजें लिखी हुई है। At the time of application, clear, at the time of application at any time of joining, किस ज्वाइनिंग के समय पे the candidate should not possess, candidate का कोई पजेसिंग नहीं होना चाहिए, मतलब कोई बीटेक विद और विदाउट डिप्लोमा, डिप्लोमा ट्रेनिंग के लिए नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये इन्होंने पहले लिख दिया। अब इसके बाद आता है आ, आ, हाँ ठीक है, चलो यहां तक की तो बात समझ में आ गई हो। अपर एज लिमिट सत्ताईस साल है, ठीक है, और ओबीसी के जो कैंडिडेट्स होंगे उनके लिए तीन साल एक्स्ट्रा होगी, और जो एससी एसटी के कैंडिडेट्स होंगे उनके लिए पांच साल एक्स्ट्रा होगी। इसके अलावा बात की जा रही है तो यहां पर आपका जो बेसिक पे है सैलरी स्ट्रक्चर काफी बेहतर होता है। बेसिक पे आपका चौबीस हजार होता है, उसके बाद बारह परसेंट बेसिक पे पर मंथ पे आप लोगों को एचआरए मिल जाता है, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करें तो सैलरी का टोटल स्ट्रक्चर कितना बनता है तो बता देता हूं, आपका जो पैकेज बनता है वो ग्यारह पॉइंट नाइन यानी कि मोटा मोटा बारह लाख सीटीसी के आसपास आपका पैकेज बनता है, तो साठ सत्तर हजार रुपए के आसपास पर मंथ आपको देखने को यहाँ पे मिल जाता है। देन इसके अलावा बात कर लेते हैं तो ये फॉर्म की जो फीस है वो तीन सौ रुपए दी हुई है, ठीक है, और फॉर्म आपके कब से भराएंगे वो भी मैं बता देता हूं आप लोगों को। उसके अलावा और कुछ इंपॉर्टेंट बात, हाँ, आपका पेपर पूरा रिटन टेस्ट होता है। सिलेबस एग्जाम पैटर्न जिन बच्चों को नहीं पता होगा उनको बता देता हूं, डेढ़ सौ नंबर का ये पेपर होता है जहां पर वन ट्वेंटी का टेक्निकल और फिफ्टी का नॉन टेक होता है, ठीक है। उसके अलावा और भी चीजें हैं जो बता दूंगा आप लोगों को, जैसे कि ये आपकी आ गई, तो आप देखोगे यहाँ पे कि वन ट्वेंटी क्वेश्चन आपको बाय डिफॉल्ट इन्होंने टेक्निकल के दे दिए, फिफ्टी क्वेश्चन आपको यहाँ पे दे के रखा हुआ है किसका, है ना, तो दो घंटे का टाइम रहता है। फिफ्टी क्वेश्चन आपको यहाँ पे नॉन टेक के दिए रहते हैं। पेपर सिंपल आता है, पेपर में बहुत ज्यादा हार्ड एंड फास्ट चीजें नहीं होती हैं। इन सभी चीजों के अलावा बात करते हैं और हाँ, अब आती है बात इसके बाद की, राइट, बाकी एज सच कुछ भी नहीं होता है। हाँ, टेस्ट सेंटर के बारे में बच्चों को बड़ा परेशानी होती है कि टेस्ट सेंटर कहां होगा। अब आप जिस जोन से फॉर्म भरते हो, है ना, जैसे मान लीजिए कोई बच्चा आसाम में बैठा हुआ है, गुवाहाटी में, वो सोचता है कि यार मैं डब्ल्यू आर टू भर देता हूं क्योंकि वहां वैकेंसी ज्यादा है। तो ऐसा इन लोगों ने पहले ही क्लियर कर दिया कि आप जिस पर्टिकुलर जोन में फॉर्म भरोगे आपको सेंटर उसी जोन का मिलेगा। जैसे मान लीजिए आप एनईआर भरते हो तो आपका सेंटर या तो शिलोंग मिलेगा या तो गुवाहाटी या तो डिब्रूगढ़ में।
अगर आप सीसी भरते हो तो आपको पर्टिकुलर दिल्ली ही मिलने वाला है और कुछ भी नहीं। अगर आप उड़ीसा प्रोजेक्ट भरते हो तो आपको भुवनेश्वर, राउरकेला और कटक ही मिलने वाला है। तो ये बात समझ लीजिएगा यहाँ पे कि आप जो भी फॉर्म भरोगे, है ना, अगर कोई डब्ल्यू आर टू भरता है उसको वडोदरा, भोपाल और इंदौर ही मिलेगा, इनमें से कोई सेंटर मिलेगा। ऐसा नहीं है कि किसी भी जोन से आप भर दे सेंटर आपको अपने हिसाब से मिल जाएगा, नहीं, यहाँ पे ये पहले ही लिखा हुआ है। तो ये सोच समझ के फॉर्म फिलअप करें कि आपको कहां पे भरना है, कहां जॉब चाहिए और वहीं जाके आपको पेपर भी देना है। क्लियर? इसके अलावा बाकी की कोई चीज की जरूरत नहीं है, बाकी सारी चीजों की इंफॉर्मेशन आप लोग को है, आपके पास डॉक्यूमेंट्स भी हैं फॉर्म फिलअप करने के लिए। अच्छा, कब क्या क्या है वो भी बता देता हूं। एग्जाम की जो ओपनिंग डेट है वो 22 तारीख से फॉर्म भराएगा 12 नवंबर तक। इसके अलावा बात करता हूं तो एग्जाम की अभी डेट नहीं है, लेकिन इन्होंने पहले लिख दिया है कि एग्जाम कब होगा। इन्होंने लिख दिया है tentatively in the month of January February 2025। मतलब इन्होंने पहले बता दिया है कि अभी हमारे मन में यह है कि हम जनवरी फरवरी में एग्जाम ले लेंगे, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कहीं ना कहीं कि दिसंबर से आप रेलवे से फ्री होगे, उसके बाद आपके पास ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, तो जो भी बच्चे एलिजिबल हैं वो उसको फॉर्म फिलअप करें। अगर इन्होंने टेंटेटिव लिखा है तो ये मोटा मोटा फरवरी तक पेपर करा लेंगे, जैसा कि इन्होंने पहले भी करवाया हुआ है। जो ये लिख देते हैं उसी समय पेपर हो जाता है, तो फरवरी के आसपास आपका पेपर कभी भी हो सकता है। तो बढ़िया तरीके से अपनी तैयारी करिए। PGCIL के रिगार्डिंग जितनी भी इंफॉर्मेशन की आपको नीड है, इस बार बस वैकेंसी ज्यादा है, बाकी की सारी चीजें सेम टू सेम है। मेरी पुरानी वीडियोस देखोगे, सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ क्लासेस मैंने यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट ली आपके लिए PGCIL के लिए। पिछले बार पेड बैच भी लिया था PGCIL का, इस बार भी we are planning on that. तो सारी चीजें करेंगे आपके लिए, चिंता मत करो। और आपके लिए प्रीवियस ईयर पेपर या मैं बोलूंगा कट ऑफ कितना जा सकता है, किस जोन से आपको भरना चाहिए, सारी बातें भी मैं आप लोगों के लिए डिस्कस करूंगा और बढ़िया तरीके से एग्जीक्यूट करेंगे। सेशन को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करिएगा कि आपको किस चीज की नीड है। चलिए, so thank you very much, bye bye, take care and love you.